असलमू अलेकुम दोस्तों स्वागत है आपका अबू हयात के यूट्यूग चैनल पार आज हम बात करेंगे एक बेहद दिलचैस्ट सवाल पर दुबाई का इतिहासिक बैक्राउंड, दुबाई का इतिहासिक बैक्राउंड काफी रिच है ये कुछ मुख्य बिंदु है, सोने की दुनिया, गोल्डन एज दुबाई की शुरुवात 19th सेंचरी में हुई थी जब ये एक चोटा सा फिशिंग विलिच था धीरे धीरे, पर्ल डाइविंग और ट्रेडिंग की वजए से दुबाई ने अपने आपको एक महात्वा पूना ट्रेडिंग हब बनाया ओल की खोज और विकास, डिसकावरी ओफ ओल 20th सेंचरी में ओल की खोज ने दुबाई का भविश्य बादल दिया 1966 में ओल एक्सपोर्ट्स ने दुबाई को एक प्रोस्परस एकॉनमी बनाया इसे दुबाई ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को मोडर्नाइस किया शेक जायद रोड और बुर्ज अल अरब, मोडर्न डिवेलप्मेंट 1970s के बाद, दुबाई ने एक टेजी से विकास किया शेक जायद रोड का कंस्ट्रक्शन हुआ और आइकॉनिक लैंड मार्क्स जैसे की बुर्ज अल अरब और पाम जुमेराह ने दुबाई को ग्लोबल मैप पार स्थल अन्टेरिट किया तुरिजम और बिजनिस हाब दुबाई ने अपने डाइवर्सिफिकेशन के लिए कई कदम उठाए जिसमें टुरिजम और बिजनिस का विशिश महात्वा है वर्ल्ड क्लास शॉपिंग मोल्स, लक्शुरी होटेल्स और ग्लोबल इवेंट्स ने दुबाई को एक प्रमुख ग्लोबल डेस्टिनेशन बनाया विशनरी लीडर्शिप दुबाई के विकास में शेक रशीद बिन साइड अल मक्तूम और उनके वारिस जैसे की शेक मोहमद बिन रशीद अल मक्तूम का बहुत बड़ा योगदिन है उनका विशन ने दुबाई को एक मॉडर्ण, डाइनामिक और फ्यूचरिस्टिक सिटी बनाया अगर आपको ये विडियो पसंद आया होते लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नावाएँ